Hindi Medium Academy में आप सबी का स्वागत है, मैं हूँ अरुन कुमार यादो और आज इस वीडियो में हम देखने वाले Class 9 की प्रश्णावली 2.5 के प्रश्णा 9 से लेके 11 तक का सॉल्यूशन और इससे पहले की सभी वीडियो के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे तो वहां से आप उनको देख सकते हैं, फिलाल सुरू करते हैं, question number 9 से तो जोगो, यहाँ पर जो यह question number 9 है, इसमें बोला गया है, सत्यापित कीजिए दो हिस्सों में सवाल पूछा गया है, यह इसका पहला हिस्सा, यह इसका दूसरा हिस्सा है, हमें क्या करना है, इनको सत्यापित करना है, मतलब जो बाया पक्ष है, जो दाया पक्ष है, दोनों बराबर दिखाने है, तो यहाँ पर इसको हम करेंगे कैसे, देखो, पहले हिस बराबर होना चाहिए x जमा y और दूसर ब्रेकेट में क्या है x की घाद दो माइनस x y प्लस में y की घाद दो ठीक है तो यह है अपने पास question अब इसको हम कैसे करेंगे उसकी बात करते हैं देखो हमें क्या करना है हमें सत्यापित करना है सत्यापित करना क्या मतलब हुआ कि यहां पर जो यह बाया पक्ष है और जो यह दाया पक्ष है यह दोनों हमें बराबर दिखाने है यह पक्ष है इसको हम बोलते हैं left hand side यानि की LHS या फिर आप हिंदी में बोलो तो इसे बाया पक्ष बोलो या फिर आप LHS बोल दो और जो right में है इसे हम बोलते है RHS यानि दाहिना पक्ष या दाया पक्ष और इंगलिस में बोलते है RHS यानि right hand side ठीक है तो हमें दोनों को बराबर दिखाना है तो यहाँ पर हम इन दोनों को बराबर कैसे दिखा सकते हैं उसकी बात करते हैं देखो यहाँ पर तो कुछ solve करने लायक नहीं है simple x की घात 3 y की घात 3 है इसको ऐसी रहने दो हम शुरुआत करेंगे RHS से यानि इस side से ठीक है तो जो भी यहाँ पर RHS में था मैं वहाँ से उसको copy कर रहा हूँ ठीक है तो RHS में अपने पास है x plus y और दूसरे bracket में अपने पास है x की घात 2 minus x y plus में y की घात 2 ठीक है इसको solve करते हैं अगर मालो मैं इसको solve करता हूँ और किसी तरह से यह इसके बराबर आ जाता है तो कहने का मतलब क्या है कि इसको solve करने से अगर यह आ गया तो दोनों आपस में बराबर है ठीक है तो सत्यापित हो जाएगा कि यह दोनों चीज़े ठीक है गुणा होगे कितना है एक्स की घात 3 ठीक फिर एक्स यहां पर जाएगा एक्स गुणा में एक्स करोगे एक्स की घात 2 हो जाएगा साथ में y भी था, ठीक है, यहाँ plus, minus, minus होगा, फिर x जाएगा, इसके पास, ठीक है, यहाँ क्या हो जाएगा, x और y की घाददो, ठीक है, तो x कम गुणा होगे सबसे, अभी सही तरह से y की गुणा करोगे, ठीक है, तो यहाँ गया पहले, इसके पास, x square और y, ठीक है, तो यहां पे X तो पहले से ही है Y और Y वाई की घात 2 और साथ में X भी रहेगा ठीक है तो याने इनको गुणा करने पर क्या हो जायगा इनको गुणा करने पर हो जायगा X तो ऐसी रहेगा Y घात 2 और यहां पर Plus minus ,- इहां पर जाएगा देखो Y की घात 3 हो जाएगा वाई की घात 2 है यहां पर वाई की घात 1 है तो यह कितना हो गया वाई की घात 3 ठीक अब अगर आप इसको ध्यान से देखो तो यहां पर यह X की घाद 2Y है माइनस में और यहाँ पर X की घाद 2Y है प्लस में तो इसमें यह जोड़ोगे 0 हो गया, इस दरह से यहाँ पर यह चीज देखो माइनस में है सेम चीज प्लस में है, तो एक ही चीज माइनस प्लस में होगी तो 0 हो जाएगा, क्या बचा यहाँ पे X की घाती और यहाँ पे क्या बचा, प्लस में Y की घाती तो देखो, हमने इस हिस्से से शुरुआत करी और हम यहाँ पे पहुंचे हैं, और यह क्या चीज है जो यहाँ पे लिखा हुआ है, लेफ्ट में इसके ठीक है न, लेफ्ट हैंड साइड में, यानि की बाएं पक्ष में तो दाया और बाएं पक्ष दोनों आपस में बराबर होगे ठीक है न, यह चीज यही तो है तो हम क्या सकते हैं, RHS, LHS यानि की दाहिना और बाया दोनों पक्ष बराबर हैं, तो यह सत्यापित हो गया कि हाँ भई यह ठीक लिखा है, आप एक बात याद रखना, यह जो चीज लिखी हुई है यह बहुत सारे सवाल में एक फॉमले की तरह इस्तेमाल होगा, तो आपको यह याद रखना है एक फॉमले की तरह आपको इसको याद रख लेना है आगे आने वाले सवालों में हम इसका इस्तेमाल करेंगे तो यह हो गया पहला हिस्सा दूसरे हिस्से की बात करते हैं यहाँ पर देखो जो इसका दूसरा हिस्सा है ठीक है वह यह रहा अब दूसरे हिस्से में हम क्या करेंगे सीधा में इसके दाईने पक से सुरू कर रहा हूं मतलब इसका RHS जो है वह सीधा कोपी करने रहा है ठीक है तो इसके RHS में सीधा सीधा क्या लिखा है X-Y और यहाँ पर क्या है X की घाद 2 जमामे X Y जमामे Y की घाद 2 अब तो यहाँ को संज में आगया हुआ कैसे करेंगी जैसे पिछले सवाल था वैसे यह भी है तो यहां पर देखो X गुड़ा में X की घाद 2 करोगे X की घाद 3 हो गया फिर X यहाँ पर जाएगा X की घाद 2 साथ में Y भी है 남 favored फिर इसके पास जाएगा aq नों सब्सक्राइब अभी यहां पर यह जाएगा इसके पास작 फिर दो वाई ठीक है लेकिन माइनस है यहां कुछ नियुकम सुंजो does老師 क्या होता है माइनस कि दिए गास इसके पास समझे यहां बाए English आगा यानिकि वाई की घाथ दो साथ में एक्स Leaving रहेगा निसान कौन सा लगेगा, minus plus minus ठीक, फिर यहाँ पर जाएगा, y की घात 3 हो जाएगा, y की घात 1 यहाँ है, y की घात 2 यहाँ है यानि कितना हो गया, y की घात 3, इसका minus का, ठीक है, क्यों, क्योंकि यह minus plus minus होगा अब यहां से देख लो X की घाद 2Y, X की घाद 2Y खतम, X, Y की घाद 2, X, Y की घाद 2- मैंनस में खतम यहां क्या बचा? X की घाद 3, यहां क्या बचा हुआ है? माइनस में Y की घाद 3 अब आप देखो यही चीज तो है यहां पर, यानि की जो इसके लेफ्ट में है, LHS में है, हो यही है हमने सुरुआत कहां से करी थी? इसके दाहिने पक्ष से और हमने खतम कहां किया? इसके बाएं पक्ष के दोनों आपस में क्या है? बराबर है तो मतलब कि सत्यापित हो गया, तो यह था नौवा सवाल, फिर से मैं बोल रहा हूँ, इसके दोनों हिस्से जो थे, आपको यह फॉमले की तरह भी याद रखने है ठीक है? चली आपे चलते हैं, अब देखो, जो इसका दस्वा सवाल है, इसमें हमसे क्या बोला गया है? इसमें बोला गया है, निमलेखित में से प्रतेक का गुड़न खंड कीजिए, हमें क्या करना है? ठीक है, पहले सवाल में 27Y की 3, जाओं में 125Z की 3, ठीक है? तो पहले स इसमें क्या है? 27Y का घं, जमा में 125Z का घं, हमें क्या करना है? इसका गुड़न खंड करना है, तो हम क्या करेंगे? अभी जो हमने सत्याफित किया, ठीक है, उन्हीं को हम फोमले की तरह यूज करेंगे, क्यों? क्योंकि देखो, अभी जो हमने सत्याफित किया था, उसमें प तो यहां भी कुछ तीन तीन नजर आ रहा है, दो पत नजर आ रहा है, तो मतलब यहां से यह confirm हो जाता है, कि इसमें यह formula की तरह काम करेगा, ठीक है, तो यह क्या था, इसका formula था, x जमा में y आएगा पहले bracket में, और फिर आएगा x की घाद 2, minus में xy, plus में y की घाद 2, ठीक है इसको हम formula की तरह यूज करेंगे, लेकिन दिक्कत क्या आएगी, देखो, दिक्कत यह आएगी, कि यहां पर जो यह formula की तरह हम इस्तिमाल कर रहे हैं, इसमें जो पहला पद है, पूरे का घाद 3 है, लेकिन यह पर सी y का घाद 3 है, 27 का तो नहीं है, तो हम क्या करेंगे, हम सो घाद 3 हो गए 27, y की घाद 3 हे, 0,8珠ीच, ठीक, cumplis 125 की चीजरा से होता है, 5 की घाद 3, तो इस पूरे को आफ लिख सकते हो, 55z की घाद 3, ठीक है, अगर आप ध्यान से देखो, तो यहां पर जो भी यह उस पूरे का घान है, यहां पर जो भी उस पूरे का घान है, पीन के ज बवाइक ति अपने सवाल में पांचंट की गातीन है तो यहां फूमले में यहां यहां वाइब आ रहा हो ऊतशाओ लोड़ा था तो नेजिडिक धी और फिर ब्रेकिट चालो है यहां प्रेकिट चालों किया एक्स की कि जगा फिर से बोल हो रहा है सकाट है माइन इसast माइनस में यहाँ पर एकस की जगा यहाँ यहाँ पर गऻाई के थिणक की ऐसे तीन वाई एक फिर यह यहाँ पर जो चीज़ पाँच जड़ और यहां प्याद आएगा तीन का वर्ग होता है 9y का वर्ग माईनस तीन गुड़ा में 5 करोगे 15 y और प्लस पांच का और होता है 25 जड़ का और करोगे हां जड़ का और भी लिख दो ठीक है तो यह हो गया सवाल यह formula जो हमने यूज किया है वो है ठीक है इसको आप राइट में लिखना ऐसे नीचे मत लिखना तो यह हो गया इसका पहला हिस्सा अब देखो बात करतें इसके दू दूसरा इस साइस में 64 M की घाद 3 माइनस 343 N की घाद 3 तो इसमें भी क्या formula लगए गा देखो जो हमने इसका दूसरा हिस्सा सथ्यापित किया था यानि की X की घाद 3 माइनस Y की घाद 3 वाला यह formula इसमें लगएगा ठीक है ना तो यह क्या है यहां पे X-Y और यहां पे क्या होता है X की घाथ 2 जमामे X गुणा में Y और जमामे Y की घाथ 2 ठीक है दिकत क्या है कि यहां पर 64 का घं नहीं है तो हमें कुछ ऐसा लिखना पड़ेगा जिसका घं 64 होता हो तो 64 होता है 4 का घं तो अगर मैं इसको लिखूं 4 M की घाथ 3 तो देखो 4 की घाथ 3 हो गया 64 और M की घाथ 3 एड़ा ठीक है तो यहां पर देखो X की घाथ 3 Y की घाथ 3 ता सुरुवात में X में से Y घटाया है तो इसकी घाथ 3 इसकी घाथ 3 है तो सुरुवात में से 4 M में से हम क्या गरेंगे 7 N घटायी फिर अगला bracket है x की घाद 2, यहां पर हमारे पास x की जगा 4m है, तो यहां पर 4m की घाद 2, माइनस प्लस में क्या है x, गोड़ा में y, तो मैंने यहां पर x की जगाद छोड़ दी, यहां y की जगां छोड़गी x की जगां में याद रखना है 4m लिखना है y की जगां 7n लिखना है फिर y ठीक है तो y की जगां 7n है अपने पास y की गाध 2 है तो 7n की गाध 2 हुग जा ठीक है यह फॉर्मॉला है आप इसको कहीं side में ठीक है right-hand side में लिख लेना तो यहां पर यहां हो गया 4 M, माइनस 7 N, यहां पर क्या होगा, 4 की घद्धो 16 M की घद्धो, 4 गुणा 7 करो गया 28 MN, 7 की घद्धो 49 M की घद्धो, ठीक है, तो यह हो गया इसका दूसरा हिस्सा, आप बात करते हैं अगले सवाल की, देखो, जो 11 है इसमें वह में गुणन खंड करना है, ठी ठीक है, तो जो भी है, इसको मैं उतार लेता हूँ पहले, यहां पर क्या है, 11 सवाल में, 27, ठीक है, 11 सवाल है यह, 27, X की घद्धो 3, प्लस में Y की घद्धो 3, प्लस में Y की घद्धो 3, माइनस में 9, X, Y, Z, ठीक, इसको हमें गुणन खंड करना है, तो इसके लिए, अपने पास एक formula है, देखो हमें पर तीन बा घंद आ रहा है, ठीक है, X की घद्धो 3, Y की घन्धो 3, फ्लस में कुछ है, तो इसके लिए पने पास इसकी सकल से मिलता औरे Umla है, क्या है यह, X की घात तीन, जमा में Y की घżej 3, जमा में Z की घद्धो 3 हो, और माइनस में, 3, Y, लेकिन हमें ऐडिया लग रहा है कि यही फॉमरा लगेगा अगर ऐसा है तो यह फॉमुला क्या केता है इस फॉम्ले का एंसर होता है एक्स एक्स-वाई और जट तीनों जूड़ों पहले फिर दूसरा फ्रैक्ट चालो करो इसमें X की घाद दो लगाओ, जमा में Y की घाद दो लगाओ, जमा में Z की घाद दो लगाओ, फिर माइनस में एक बार X, Y करो, फिर एक बार माइनस में Y, Z करो, फिर एक बार माइनस में Z, X कर दो, ये होता है formula, ठीक है, बहुत से बच्चों को थोड़ा लगता है बड़ कुछ नहीं ठीक है, simple सा है, तो ये formula हमें लगाना है, ये वाला, कैसे लगाएंगे, भाई, जब बिल्कुल इसके जैसा बनेगा, सवाल तभी तो लगा पाओगे, यहाँ पर 3xyz होना चाहिए, यहाँ पर 9 दिख रहा है, तो कुछ तो गड़बड है, हमें वो ठीक करना पड़ेगा, ठीक 3 की घात 3, तो इसको हम लिख सकते है, 3x की घात 3, यहाँ पर तो y की घात 3 है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिककत नहीं है, यहाँ पर z की घात 3 है, कोई दिककत नहीं है, माइनस, अब हम आएंगे formula पे, formula में जो यहाँ पर है, x, y, z, इसके पहले होना चाहिए 3, लेकिन अपन x क्या होगा, x यह होगा, जो जिसकी घात 3 यहाँ पर है, पूरे गी, इसको मत लेना, क्योंकि यहाँ पर 27 की घात 3 नहीं है, लेकिन यहाँ पर 3 की घात 3 है, x की घात 3 है, पूरे की घात 3 है, तो यह x का काम करेगा, यानि कि जो x लिख रहे थे, उसकी जगा लिखोगे, 3x, Y की जगा यही रहेगा Z की जगा यही रहेगा क्योंकि यहाँ पूरे का घन है यहाँ भी पूरे का घन है लेकिन यहाँ 27 का घन नहीं था इसलिए हम उसके 3 का घन उसके 3 लिखा अब देखो जारा अब क्या यह formula fit बैटता है बिलकुल fit बैट रहा है लेकिन बस याद रखना है कि इस formula में जहाँ x है वहाँ पर हम x न लिखके 3x लिखेंगे तो चलो यह चीज तो देखो यह रही इससे मिलती जूलती है x की घन 3 की जगा यह है y की जगा यह है z की जगा यह है इसकी जगा यह है तो मतलब हमें यह नीचे वाली अग्लिक कर देना से माइनने सrica को माएनस में ब्रिन इलीवरम में देंगे इसको अर्व मीनस जह गत्म फीर से समझो यह हां तक यह रहा इसके बदले में यह रहा फिर माइनस में एक्स बाइ माइनस में yz, माइनस में yz, जगा छोड़ दी है मैंने, माइनस में zx, जगा छोड़ दी है, ठीक है, समझाने के लिए जगा छोड़े, ताकि एक बार मैं लिखूं तो हो सकता है, बहुत सारे बच्चों को थोड़ी confusion रह जाए, अब क्या करोगे, xy, x की जगा देखो ये र बस, ठीक है, अब देखो, क्या हो जाएगा, ये हो गैं 3x, प्लस में y, प्लस में z, अगले ब्रेकिट में क्या आएगा, 3 की घाद दो 9, x की घाद दो, फिर y की घाद दो, फिर z की घाद दो, माइनस में 3xy ठीक है इस लाइन के बाद यह नीचे आ रहूं फिर माइनस में yz फिर माइनस में 3xz यह हो गया ठीक है यह तो अपना फॉर्मला था ठीक है यह चीज क्या है यह तो फॉर्मला है इस वीडियो में जल्दी मिलेंगे इस वीडियो में इस वीडियो देशने के लिए धन्यमाद